Welcome back dear students, इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा National Scholarship Portal के बारे में, ये एक Central Government का website है, इस website पे जो student हो अपने आपको register कर सकते हैं scholarship program के लिए, आप scholarship के लिए अपलाए करोगे और अगर आप scholarship का जो criteria है उसमें fit बैठते हो और आपको scholarship release होगी फिर, इस scholarship से फाइदा क्या होगा आप का, अगर आप समझें कैसे school में पढ़ रहे हैं, मतलब 8, 9, 10 की fees भर रहे हैं, कोई भी standard में, school section में, या college section में, या फिर कैसे higher degree के लिए आपने apply किया हुआ है, ठीके, so आप जो भी fees pay करते हैं institution को, वो fees almost आपको return हो जाएगी, just scholarship के through, ये vary करता है कि कितना आपको scholarship मिलने वा के according to, ये differ होता होगे, मतलब आपको scholarship से benefit तो होने वाला है, तो अगर आप समझो, studious हो और आपके marks ठीक तक आते हैं, आपके marks अच्छे आते होगे, तो definitely आपको scholarship जो program है, इसमें enroll करना चाहिए, so आईए आपको मैं बताता हूँ कि ये scholarship portal पे आप अपने आपको कैसे register कर सकत हो, अभी ये जो 2021 and 22 का academic year स्टार्ट होने वाला है, right, so आप इस 2021, 22 के academic year के लिए आप apply कर सकते हो, अगर आप first time apply कर रहे हो, तो उसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ, देखिए, आपको इस website पे पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपके screen पे दे रहा है, यह है national scholarship portal, अब इस portal पे आने के लिए आपको क्या करना है, या तो देखिए scholarship.gov.in, यह आपको आपके browser पे search करना है, आपको browser पे डालना है, या फिर आप simply एक काम कर सकते हो, इसको क्या कर सकते हो, आप Google पे search कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे scholarship simply search किया, तो सबस पाई देगा, जिसमें यह national scholarship portal है, अब जैसे इस पे click करोगे, यह आपका national scholarship जो portal है, open हो जाएगा, इसको आप play store पे भी search कर सकते हो, कि Google का जो play store है, इस पे भी आप search कर सकते हो, और academic year 2021-22 के लिए, आप अपने आपको register कर सकते हो, scholarship program के लिए, अब देखिए आप first time आ रहे ह है, यहाँ पे देखिए, आपको top पे new registration दिख रहा है, तो इस new registration पे आप click करोगे, so एक नया window open हो जाएगा, जिसमें आपको देख रहा है कि यह new user या register या login to apply, apply for renewal, देखिए, apply for renewal मतलब जो already student ने previous year apply किया हुआ है, वो वापस से अगर इसके लिए apply करना चाहते है, for example, हम उन्होंने 20-21 year के लिए apply किया हुआ है, अब उसको renew करना चाहते है, 21-22 year के लिए apply करना चाहते है, तो यहाँ पे apply करेंगे, फिलाल हमको क्या करेंगे, fresh application के लिए जाने वाले, okay, so fresh application के लिए guidelines है, जो अच्छे से हमको read कर लेना है पहले, new form filling के लिए, okay, अब देखिए, इ instruction दिया हुआ है कि, how to apply, so students applying for the scholarship, for the first time, मतलब जो first time apply कर रहा है, वो मतलब fresh student हो, okay, उसको register पे, register पे click करना है, मतलब as a fresh applicant, और a form fill करना है, जो मैंने आपको यहाँ पर दिखा है, आपको, देख रहा है, new user register, इसको आपको click करना है, और form fill करना है, अब click कर अगो तो पहले यह ही आएगा यहाँ पे, यह जो हमने click करके, यह जो page हो, obtain किया हुआ है, तो इसमें आपको detail दिया है, कि form filling के पहले, आपको क्या-क्या requirement है, कौन-कौन सी चीज़े आपको अपने साथ में रखनी है, यह सारा detail यहाँ पे आपको दिया हुआ है, ठीके, उसको सबसे पहले आप इसको यह जो सारे document है, वो अपने पास रखने है, उसके अंदर देखें क्या है, पहला वाला, first one is educational document of student, मतलब जो student है, student के educational documents आपको अपने पास रखने है, ठीके, दूसरा एक तो student का अगर bank account है, तो student का bank account और IFC code, जिस bank में आपका account है, उस bank का, उस branch का एक IFC code होता है, यह भी अपको अपने पास रखना है, अब इसमें एक note down करना है कि जो pre-metric scholarship scheme है, pre-metric का मतलब होता है कि 10th के पहले समझे, 10th के पहले की बात कर रहे है, so where students do not have their own bank account, मतलब उनके पास अगर अपना खुद का bank account नहीं, मतलब student का bank account नहीं है, that time क्या कर सकते है, जो student का parent या guardian है, bank account का detail fill करना होगा, ये सिर्फ और सिर्फ pre-metric students के लिए, अब देखें आधार card का number student का और अगर आधार card का number available नहीं है, so आपको bonafide certificate, student का bonafide certificate, जो कि आप जिस institution या जिस school में आप पढ़ाई कर रहे हो, वहाँ से आपको ये bonafide certificate अप्टेन करना है, अगर आपके पास आधार card नहीं है तो, आधार enrollment ID और scanned copy of bank passbook, देखो आधार enrollment ID आपके पास हो, या फिर जो bank का passbook है, उसका scan करके आपको copy यहाँ पे submit करना होगा, if institute or school is different from the domicile state of the applicant, then bonafide student certificate from the institute or school, एक और चीज़ के, आपका अगर domicile certificate देखिए, जिससे state में आप रहते हो, मतलब उसस state के आप citizen हो, तो, जिस state में आप study कर रहे हो, जिस state के आप citizen हो, वहाँ से आपको domicile certificate मिलता ही है, यह allag-alag होता है, मारास्ट्रा का अलग होगा, UP का अलग होगा, राजस्तान का अलग होगा, हर एक जो state है, हर एक state का यह अलग-अलग domicile certificate होता है, अगर आप किसी और समझजी, स्टेट के डोमिसाइल होल्डर है मतलब अगर आप समझे कि हैं राजस्तान से और नियूली आपने महारास्ट्रा के अंदर किसी इंस्टिउशन के अंदर स्टडी करने के लिए आपने एड्मिशन लिया हुए तो ताइम आपको बोनाफाइड जो स्टिउशन है जिसमें आप अपने एड्मिशन लिया हुए वहां से आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट अप्टेन करना होगा ओके अब देखे सारी चीजे तो अपको अपने पास रखनी है इसके बाद फिर देखे हम लोग जाते हैं कि इसमें जो कंपल्सरी चीजे जो आपके पास होनी चाहिए एक आपके बान बॉनेत अपके पास एड्मिसाल चेबिकेट नहीं तो फिर बॉनाफाइड सर्टिफिकेट आपको इससे अप्टेन करना होगा देखो, student needs to provide a bona fide certificate in the prescribed perform or if the student domicile certificate is different from the state of institute or school where he or she is studying so scholarship की जो category है, देखिए इसमें तो एक है metric, जो पहला देखिए 2.1, it is pre-metric scholarship scheme for student studying from class 1 to 10, जो student है जो की 1 से लेके 10 के class में study कर रहे है, उनको कौन से scheme के लिए login करना है pre-metric scholarship scheme, इसमें आपको enroll करना है अगर आप student है, class 1 से लेके class 10 के, ओके और उसके आगे देखिए दूसरे scheme है, for post-metric scholarship scheme या फिर top class scholarship scheme या फिर metric comments scholarship scheme ये 10 के बाद किये, अगर आप समझे 1 से 10 इसमें नहीं है अगर आप 11, 12 या फिर किसी other courses जो की after 10 होते हैं, जैसे या फिर other courses जो की 10 के बाद किये जाते हैं, जैसे ITI, BSC, Bcom, Btech, Medical या फिर Engineering ऐसे कुछ student है, जैसे IT, IIT, IIMS, ऐसे कोई भी courses में अगर आपने enroll किया है, तो आपको क्या करना है, ये select करना है, post-metric scholarship या फिर अगर आप 11, 12 के class 10 में study नहीं कर रहे हैं, तो आपको simply दूसरा जो option है, ये आपको select करना होगे, post-metric या फिर top class या फिर matricum means scholarship scheme, इसके पाद name of the student और फिर ये जो mobile number है, बेसिक चीज है, email id, फिर bank का detail, identification number, ये जो identification detail है, इसमें आधार काड़ आपको submit करना होगा, ये सारी चीज़े हमने क्या कि properly read कर ली, समझ ली, उसके बाद हमको ये undertaking देना है कि I agree to the following, मतलब ये जो भी ऊपर जो detail दी गई है, इससे मैं क्या हूँ, सह मत हूँ, ठीक है, सो मुझे क्या करना है, हमें क्या करना होगा, ये जो तीन चीज़े हैं, इसको हम लोग क्लिक कर लेंगे, मतलब इसका meaning है कि जो उपर चीज़े जो दी वही थी, जो detail थी, हमने properly read की, understand की, ये हमको सारी चीज़े समझ में आ गई है, सो ये हमने तीनों चीज़ों को टिक कर दिया, ठीक है, इसके बाद हम लो continue पे क्लिक करेंगे, इसके बाद हमको क्या करना है, इसको continue पे क्लिक करना है, अब continue पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे देखिए दिख रहा आपको registration for the current academic year opening soon, मतलब अभी तक जो registration है for the academic year 21-22, वो अभी तक open नहीं हुए, ओके, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा wait करना होगा, but be prepared with the required documents, जैसे ही यह registration open होंगे for the current academic year, आपके पास यह सारे detail होने चाहिए, तो basic चीज़ है कुछ तो, academic details तो आपके पास हो गई, bona fide certificate अगर आपके पास नहीं है, तो school या institution जहाँ पे आप admission लेंगे, वहाँ से आप obtain कर लेंगे, और एक जो most important चीज़ हो domicile certificate, अगर आपके पास domicile certificate नहीं है, तो आप domicile certificate बना लीजिए, अब जिस state में रह रहे हैं, जिस area में रह रहे हैं, उस area का जो भी तैसिल होगा, उस तैसिल पे आप contact करके, मतलब तैसिल का office होता है, उस particular area के जो तैसिलदार है, वहाँ पे contact करके आप domicile certificate के लिए apply कर सकते हैं, domicile certificate almost 15 to 20 days के अंदर बन जाता है, अगर आप लोग apply करेंगे, उसके बाद देखें, यह open होने वाला है, it is opening soon, फिर यह जो documents आपके पास सारी चीज़े हो जाएंगे, तो आप यहाँ पे आपने आपको register कर सकते हो for the scholarship scheme के लिए, ओके जैसे यह जो website है, मतलब जो registration open हो जाएगा, तो मैं आपको update कर दूँगा, till then thanks for watching, और अगर आपको यह portal नहीं मिल रहा है google पे, तो मैं इसका link आपको description में दे रहा हूँ, वहाँ पे click करके आप इस portal पे जा सकते हो, और अपने आपको register कर सकते हो okay, take care, bye bye, thanks for watching